अच्छो नमस्कार दिखे चलते हैं क्वेशन फॉर्थ के ओर संगु के आकार का एक तंबू 10 मीटर उचा है तो यह 10 है यह संगु की उचाई हो गई उसके आधार की त्रिज्या 12 मीटर है यानि आर कमान स्वरी त्रिज्या 24 मीटर है आर कमान मान लिजे 24 मीटर हो गया ठीक न अब हमें इसमें दो चीजें ग्याद करना है पहली तो तंबू की तिर्यकुचाई यानि हमें एल कमान फाइंड आउट करना है दूसरा तंबू में लगे कैनवास की लागत यद एक मीटर स्कॉयर यहां इस पार लिखना होगा कैनवास की लागत 70 रुपए है तब हमें क्य क्या क्या दिया गया है इसकी स्परक्राओं सबसे पहले हम यह पर करते हैं तो दिखें संक की ऊचाई हमको दी गई है अ कि संक की ऊचाई है एच वराबर 10 मीटरं अ निए तरिज्या तो फिर्स्ट पॉंट हमारा यह है संक की तिदेर कुचाई एल हमें क्या करना है फाइंड आउट करना है तो यहाँ पर देखेगा यहाँ पर आप देखेंगे कि यह काण है यह जो भुजा है यह लंब का काम कर रही है और यह आधार का काम कर रही है इसका मतलब है यह काण नब्यांस का है और पाइथागुरस प्रमे से हम आसानी से एल यानि कण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग तो देखें कण एल होगे हमारा एल का वर्ग इकल टू लंब क्या है हमारा लंब यही एच है यानि एच का वर्ग हो गया प्लस आधार आर का वर्ग हो गया यह हो जाएगा एच का मान चुकि हमें 10 मीटर दिया है यानि 10 का वर्ग हो गया प्लस आर बराबर हमें 24 मीटर दिया गया है तो यह हो गया 24 का वर्ग होता है वो क्या हो जाएगा तो 24 का गुणा कर लिजेगा तो यह हो जाएगा चार पांसो चैकर यह हो जाएगा पांसो चैकर न कि कुल टोटल हो गया यह चैसो चैकर यह एक दोनों और का बर्गमूर ले ले आप लेख सकते हैं दोनों और का बर्गमूर लेने पर यह हो जाएगा एल बराबर हो जाएगा रूट शेसो चैकर बराबर 26 ठीक है तो यह हो जाएगा यह तेजा कुछा ही हो गई मेंटा ठीक अब सेकिंड इसको आप निकाल के देखेगा तंबू में लगे कैनवास की लागत ठीक कैनवास की लागत निकालने के लिए हमें यह ये इतना एरिया यानि इसका वक्क प्रस्ट निकालना होगा तो लिखे तंबू में लगे अपू देख रहा है जी यानि तंबू में लगे कैनवास की लागत करने के लिए ये वक्ष प्रस्थ हमको जाद करना पड़ेगा तंबू में लगे बराबर संको का वक्ष प्रस्थ कर शेत्रफल गोड़ा लगत में क्या दे रहा है एक मीटर इस्पायर लागत क्या सत्तर रुपए है गोड़ा सत्तर ये बात के लिए रहोगे तो संको का वक्ष प्रस्थ कितना होता है पाई आर एंटू सेबंटी तो पाई कमान कितना होता है बाइस वर्टे शाथ इन्टू आर कमान 24 इन्टू एल कमान हमने यह से 26 निकाल ल काटेंगे सत्तर दस बार तो यह आ जाएगा आपका 22 इन्टू 24 इन्टू 26 इन्टू 10 इसको जब हल करेंगे हम देखिए कैलकुलेट के लिए हमने यह आ जाएगा तेरह बहत्तर अस्ची काई दाहिस सेग्ड़ हजार दस्या लाग एक लाग सेंतिस हजार दोसो अस्ची तो लेकिए तंबू में लगे के अन्वास की लागत यह दोनों आंसर हमारे निकल आए तो प्यारे बच्चों हमें आसा है कि यह वीडियो को लाइक कर दिए प्लीज प्याव कर दो दोला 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 कर दोस्चायो आए तो लोला दोला आसा है जोला आए उत्वास्ची